हरिओम श्री गणेशाय नमः। बोल सियापति रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। SHREE RADHE SHAYAM RAMAYAN में श्री दशरथ जी का प्रतिज्ञा पालन आगे प्रसंग। हाँ सुनो प्राणपति प्राणनाथ, अब मैं अपने वर मांगती हूँ। पहला वर राम के बदले में यह राज भरत को चाहती हूँ। दूसरा जो ऋण चाहिए मेरा सो सुनो, संकुचित मत होना। क्षत्रिय नरेश कहलाते हो तो सत्य से विचलित मत होना। यह राम जो राजा होते हैं सो राजा नहीं उदासी हो। कल से ही चौदह वर्षों तक तपसी वन कर वनवासी हो। प्राणेश प्यार रखते हो तो प्यारी के सम्मुख मुंह खोलो। क्षत्रिय और सद्वादी हो तो जल्दी से एवमस्तु बोलो। ओह शब्द यह थे नहीं थे जहरीले तीर, जिनके लगते ही हुआ सरल हृदय नखचिवीर। उस सीधे साधे राजा का सर घूम गया इन बातों से। पल भर को आंखें बंद हुई, सर दावा दोनों हाथों से। बेहोशी आने वाली थी पर ज्ञान ने आके टोक दिया। पृथ्वी पर गिरने वाले थे लेकिन धीरज ने रोक दिया। सोचा यह फल है कर्मों का, अबला से अनुचित नहीं हुआ। बस यही सोच कर रघुवंशी आसन से विचलित नहीं हुआ। बलवान आत्मा है जिसका, उसकी गति टर सकती है नहीं। सच कहा है किसी कहिया ने, अबला क्या कर सकती है नहीं। जरा देर तक मौन रहे, बोले दशरथ राव। प्रिय तुम्हारे सामने कहता हूँ सद्भाव।
सब पुत्र पिता को है समान, तू भी यह बात जानती है। है मुझे भरत और राम एक, वह त्रिभुवन नाथ साक्षी है। जो पहली मांग तुम्हारी है, वह नहीं हुई है भार मुझे। हो भरत लाल को राज तिलक उत्साह सहित स्वीकार मुझे। परदेश निकाला राम को और वह भी चौदह वर्षों का। इसमें क्या तुमने सोचा है, मैं समझा नहीं इशारों को। रानी ले राज भरत जी को, लेकिन यह क्रूर उपाय न कर। है राम गऊ और निर्दोषी, उस पर इतना अन्याय न कर। रानी रानी यह तेरा पति जो तेरा पूज्य देवता है, इस समय पाँव पड़ कर तेरे बस इतनी भीख मांगता है। मेरी इन बूढ़ी आंखों के आगे ही रहे मूर्ति वह, हो चाहे वेश उदासी का पर रहे अयोध्या में ही वह। शब्द नहीं थे राव के, थे आकर्षण मंत्र, छिन्न भिन्न करने लगे रानी का षड्यंत्र। पर होनहार जो होती है वह नहीं मिटाए मिटती है। तिरिया जब हठ पर चढ़ती है तब नहीं हटाए हटती है। कहने को तो इन शब्दों ने निस्तब्ध कर दिया रानी को, पर होनहार के पाले ने फिर आन जमाया पानी को। रानी शायद राजी होती पर होने दिया न होनी ने, और उधर बजाई कोने की दीवार किसी की कोनी ने। देखा कुबरी है खड़ी हुई और यूं कह रही इशारों में, हाँ सावधान है वक्त यही, मत आ जाना इकरारों में। रानी तब कहने लगी, राजा यही जुबान, कहो डगमगाने लगे जब मांगे वरदान।
वरदान जो मैंने मांगे हैं मैं उनको बदल नहीं सकती। पड़ गई जो रेखा पत्थर पे धोने से निकल नहीं सकती। जी अगर आपका दुखता हो तो एक उपाय बताती हूँ। बूढ़ी आँखों के आगे ही वह रहे वो राय बताती हूँ। महाराज बात है घर ही में, कुछ पंचों में अपमान नहीं। तुम अपने मुँह से यह कह दो मैं दूँगा यह वरदान नहीं। यह सुनते ही एकदम उबल उठे महाराज, बोले बस अब हो चुका जो होना था आज। ओ नीच बुद्धि वाली औरत महिवर से हमें गिराती है। जो सत्य हमारा जीवन है तू उससे हमें डिगाती है। हम सूर्य वंश के महलों में काली माँ न जाने देवेंगे। सुनती है प्राण दे देंगे हम पर वचन न जाने देवेंगे। क्या उलझन है यदि दान न दे तो धर्म हमारा जाता है, और उधर राम बन जाता है तो प्राण सिधारा जाता है। बस अब कर्तव्य तराजू में दशरथ का जीवन तुलता है। है उधर धर्म का बाट धरा और इधर प्राण का सौदा है। बेटे के प्यारे दूर हो अब दशरथ इस समय धर्म पर है। ओ मोह पलायन हो जल्दी मेरा उत्थान कर्म पर है। ममता गर्क हो जा दिल में, दिल ठंडा हो जा पहलू में। ओ बूढ़ी आँखों की आशा जा तू भी सो जा पहलू में। रानी रानी क्या कहती है दुनिया कुर्बान धर्म पर है। मैं क्या तू क्या और बच्चे क्या सब कुछ बलिदान धर्म पर है। रानी बोली वाह वाह जब है इतना जोश, तो हाँ कहने के समय क्यों होते खामोश। सतवादी था एक हरिश्चंद्र, जिसने सत तजा न संकट में, जिसकी सच्चाई का चिराग जगमगा रहा है मरघट में। दूसरे महाराजा शिवि थे जो नहीं सोचते हैं अपना, रक्षा पर एक कबूतर की खुद मांस तोलते हैं अपना। तीसरे हुए श्रीयुत श्रीयुत दधीचि जो सुयश दान का लेते हैं, जब आकर इंद्र मांगता है अपनी हड्डी दे देते हैं। मैं तुमसे हरिश्चंद्र जैसा शमशान का वास न मांगती हूँ, मैं तुमसे शिवी दधीचि जैसा हड्डी और मांस न मांगती हूँ। मैं मांगती हूँ तुमसे कर्जा जो तुमको देना वाजिब है। तुम हरिश्चंद्र के कुल में हो तो दे दो, यही मुनासिब है। राजा बोले कैकेयी बस अब हो खामोश, जोशीले को और क्यों दिला रही है जोश। मेरा कुछ नहीं बिगड़ता है, तू जो मुझको ललकारती है। रानी तू अपने पाँव में खुद आप कुल्हाड़ी मारती है। इस समय गर्म हो रही है तू, लेकिन जब गर्मी उतरेगी तब तू ही अपनी करनी पर पछतावेगी और रोएगी। अच्छा जो होना है होगा, मुझको इससे क्या मतलब है। मेरा तो आज सत्य ही पर जो कुछ है न्योछावर सब है। रानी रानी आंचल पसार कर जा भी ले और दान भी ले, ले राज भी ले वनवास भी ले, वरदान भी ले और प्राण भी ले।
यह कहते कहते विकल हुए, आ गई निराशा आशा में। कुछ आँख लगी गिर गए, वहीं हो गए सुषुप्त अवस्था में। इधर सूर्योदय हुआ हुआ राजसी साज। द्वारे पे नौबत बजी, राज तिलक है आज। सब है पर यह है तो क्या है, महाराज है अब तक महलों में। टिमटिमा रहा है अभी तलक रजनी पक्का दीपक महलों में। क्या कारण है मालूम तो मंत्री महलों में जाता है। है यह क्या है सन्नाटा है और अंधकार दिखलाता है। मंत्री ने देखा राजेश्वर मछली की तरह तड़पते हैं। जिस समय आँख खुल जाती है तब राम राम ही रटते हैं। इतना ही नहीं और देखा जामे के टुकड़े टुकड़े हैं। सर पेच कहीं और ताज कहीं माला के दाने बिखरे हैं। और यह भी देखा सिरहाने कह के खड़ी है बाघिन सी। वह भी श्रृंगार विहीना है भयदायिनी विकट पिशाचिनी सी। यह दृश्य देख कर मंत्री भी हैरान हो गया महलों में। आया तलाश में राजा की और आप खो गया महलों में। कुछ देर बाद संभला पूछा कह के से माता यह क्या, बाहर नकोर बजते हैं महलों में दिखलाता यह क्या। रानी बोली राम को लाओ यहाँ बुलाए, जब वह आएगा यहाँ सब कारण खुल जाए। जो आज्ञा कह कर चला मंत्री शीश नवाए।
चलता है पर सो गए, पाँव न चलते हाय। उदय हुआ था जिस जगह सुख का स्वच्छ प्रभात, होती है अब उस जगह दुख की काली रात। मंत्री ने जाकर कहा, उठे शीघ्र सुख कंद, आए माँ के सामने राम सच्चिदानंद। देखा बेहोश पिताजी है, माँ की त्योरी है चढ़ी हुई, गोया शिकार है पड़ा हुआ और वहीं शिकारिन खड़ी हुई। अच्छा बेटे ने पहले तो रजली माता के चरणों की, फिर पास पिताजी के जाके उंगली चूमी उन पाँवों की। कहा पिता क्या हाल है, क्यों हो तुम बेहोश, मुझे देखते भी नहीं हो ऐसे खामोश। हे पिता पिता क्या हुआ तुम्हें, क्यों तुमको मूर्छा आई है, क्या किसी रोग ने घेरा है या कुछ तबीयत घबराई है। मंत्री मंत्री माता माता यह ऐसे क्यों घबराए हैं, क्या मुझसे कुछ अपराध हुआ जो मेरे पिता रिसाए हैं। ज्यों सितार मिजराब से देता है झनकार, त्यों राजा के कान में पहुंची यह गुफ्तार। कुछ हरकत हुई खुली आंखें और एक श्वास मुख से निकला। धीरे धीरे कुछ होठ हिले और राम शब्द मुख से निकला। बेटे की प्यारी छवि निहार अच्छे प्रकार भर ली आंखें, आशीर्वाद आंखों में दे फिर वहीं बंद कर ली आंखें। तब कैकेयी ने कहा, राम इस तरफ आए, मैं जो कहती हूँ उसे सुन लो कान लगाए। तुम यह सवाल करते होंगे किस दुख ने इन्हें दबाया है, इसका कारण बतलाने को मैंने ही तुम्हें बुलाया है। तुम जानते हो तुमसे इनको किस कदर मोहब्बत ज्यादा है। वह यह उसी मोह का कारण है जो इनकी बुरी अवस्था है। दो वर देने के लिए मुझे इनका वर्षों से वादा था। जब वक्त हुआ तब मांग लिया जो कुछ भी मुझे मांगना था। मांगा यह राज भरत को और चौदह वर्षों वनवास तुम्हें। यह सुन के यह बेहोश हुए, इच्छा थी रखें पास तुम्हें। पर हुआ वही जो होना था, बेकार हुई सब इच्छा यह। तुम अपना फर्ज समझते हो तो पूरी करो आज्ञा यह। मंत्री ने जब यह सुना, गया पसीना आए। वहीं ज़मीं पर गिर पड़ा, मुंह से निकली हाय। मन ही मन मुस्का पड़े राम सच्चिदानंद। हाथ जोड़ के मातु से बोले प्रभु सुख कंद। बड़ भागी वह बेटा है जो माँ बाप का आज्ञाकारी है। माता अगर ऐसा हुक्म है तो जिंदगी पवित्र हमारी है। हम इतने बड़े हुए लेकिन अफसोस सदा यह रहा हमें। माता या पिता किसी ने भी कुछ हुक्म ना अब तक दिया हमें। यह आज सुनहरी मौका है जो हुक्म हमें देती है माँ। है आज हमारा अहो भाग्य हमसे सेवा लेती है माँ। हम तो खुद सोचा करते थे थोड़ी जिंदगी बनों में दें, तब जानेंगे हम दुख क्या है जब जीवन दुखी जनों में दें। हम सच कहते हैं राज तिलक लगता था माता भार हमें।
वह भरत प्राण प्यारे को हो, इसमें आनंद अपार हमें। हाँ सोच है कुछ तो है यह है ही है पिता को आज व्यथा इतनी। आश्चर्य है इतनी बात पही है इनकी बुरी दशा इतनी। शायद कुछ बात और भी है जिसका आघात करारा है। मालूम हमें यह होता है कोई अपराध हमारा है। इस प्रकार कहते हुए बड़े पिता की ओर तभी कैकेयी ने कहा, ठहरो करो न शोर। तुम जब तक खड़े रहोगे या इनका संताप न जाएगा। जब तक तुम बन जाओगे नहीं यह पश्चाताप न जाएगा। इसलिए मुनासिब तो यह है तकलीफ न इनको पहुँचाओ। जितनी जल्दी हट सकते हो इनके आगे से हट जाओ। सुने जिस समय कान से माता के यह वैन, हटे पिता की ओर से तभी पुत्र के नैन। अनुराग बाप से है लेकिन माँ के दर्जे को देखते हैं। जो अभी पिता को देखते थे वे अब द्वारे को देखते हैं। उस समय पिता को मन ही मन करके प्रणाम रघुराए चले। जो आ गया बस इतना ही कहा और माँ को माथ नवाए चले। कहा कैकेयी ने तभी जाओ हो तैयार, कौशल्या से भी जरा मिल आओ एक बार। हाँ एक आ गया और भी है मिल करके इसी जगह आना। मैं बल कल वस्त्र मांगती हूँ यह आ, वह आकर यहीं पहन जाना। अब जाओ और जल्दी जाओ, इस समय न ज्यादा मिलन का है। जो राज तिलक का था मुहूर्त वह ही मुहूर्त वन गमन का है।
इतने में महाराज के मुख से निकला राम। मंत्री ने उठकर तभी उनको किया प्रणाम। इधर मुस्कुरा के चले मंद मंद सुख धाम। धन्य राम और धन्य यह गाथा राधे श्याम सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम, अवधपति राम जय जय राम। बोल सियापति रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय।